कांग्रेस ने विधायकों की बैठक बुलाई है और बैठक में शामिल न होने पर विधायकों पर एक्शन की बात कही है। लेकिन मानेसर के होटल में ठहरे कांग्रेस के बागी विधायक लगता है बैठक में शामिल होने के मूड में नहीं है। हमारे संवाददाता मुनीष पांडे की रिपोर्ट देखिए।
राजस्थान कांग्रेस ने अपने सभी एमएलएस को व्हिप जारी कर कहा है कि वो आज की मीटिंग अगर अटेंड नहीं करते हैं, उसमें हिस्सा नहीं लेते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि बागी विधायक किसी भी तरीके से वो मीटिंग अटेंड नहीं करने वाले हैं। इस वक्त हम आईटीसी होटल मानेसर के बाहर मौजूद हैं और यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि सुबह से एक भी बागी MLA यहाँ से नहीं निकलकर राजस्थान के लिए गया है। यहाँ से राजस्थान पहुँचने में तकरीबन चार से पाँच घंटे का वक्त लगता है, लेकिन अभी तक कोई भी MLA नहीं निकला है। यानी कि बहुत सारे MLA ऐसे होंगे जो कि उस मीटिंग का हिस्सा नहीं होंगे जिसे कि कांग्रेस ने बुलाया हुआ है। कहीं ना कहीं उससे तस्वीर भी साफ होने वाली है कि आखिरकार कांग्रेस के पास में इस वक्त कितने विधायक हैं। कांग्रेस का दावा है कि उनके पास में 109 विधायक हैं, लेकिन वही सचिन पायलट की तरफ से जो खबरें आ रही हैं उसमें यह कहा गया है कि तकरीबन 30 MLA अभी भी उनके साथ में हैं। तो कहीं ना कहीं आगे आने वाले समय में कांग्रेस की मुश्किलें राजस्थान में बढ़ती नजर आ रही हैं, लेकिन वहीं पर अटकलें यह भी लगाई जा रही हैं कि सचिन पायलट अमित शाह और जेपी नड्डा से भी मुलाकात कर सकते हैं और आगे की रणनीति भी तय होगी कि आखिरकार राजस्थान में किसकी सरकार रहेगी। कैमरा पर्सन रोहित के साथ मुनीष पांडे, मानेसर, आज तक।